नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। अक्सर आप भगवान की भक्ति करते हैं, गुरु भक्ति करते हैं या कोई अन्य भक्ति करते हैं। अगर आप भक्ति का मतलब समझते हैं तो आपको भक्ति का ज़्यादा फल मिलेगा, क्योंकि आप भक्ति में आपका मन लगेगा। तो हम आपको बताएंगे कि भक्ति से कैसे मिलेगा शक्ति, क्या होता है भक्ति। हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। हम आपको बताएंगे कि भक्ति से कैसे मिलेगा आपको शक्ति। तो सबसे पहले हम चलते हैं भक्ति के क्या चार अक्षर होते हैं। देखिए, जब सभी भावनाएं एक दिशा में बहती है तो यह सर्वशक्तिशाली होता है और यही भक्ति है। भक्ति का मतलब होता है कि आपकी जो भावना है अगर वो एक दशा में बहती है या एक दिशा में बहती है या भगवान की तरफ वो बहती है तो इसी को हम भक्ति बोलते हैं। भक्ति चार अक्षर से मिलकर बना है, भ, क, त और ई। भ का अर्थ होता है पूर्ति और पोषण, इसमें क का अर्थ होता है जानने का माध्यम और त का अर्थ होता है तारना, बचाना या मुक्ति। ई का अर्थ होता है ऊर्जा या शक्ति। तो भक्ति चार शब्दों से मिलकर बना है, भ, क, त, ई, और इसका मतलब मैंने आपको समझाया। अब हम आपको बताते हैं कि भक्ति से आखिर क्या फल मिलता है, क्या होता है जब आप भक्ति करते हैं। देखिए, मनोभावों के उतार चढ़ाव से व्यक्ति इसलिए व्यथित हो जाता है क्योंकि भक्ति का अभाव होता है। अगर आपके मन में भक्ति का अभाव है तो आपके जो मनोभाव है, बहुत सारे मनोभाव आपके मन में आते हैं और इस उतार चढ़ाव से आपका मन व्यथित हो सकता है अगर आपके अंदर भक्ति की भावना नहीं है। अगर आप भक्ति करते हैं तो भक्ति आपका पोषण करती है और भक्ति ही सच्चा ज्ञान है और ज्ञान का माध्यम भी है। अगर आप भक्ति करते हैं तो आपको सच्चे ज्ञान की प्राप्ति होगी और यह एक ऐसा माध्यम है जहां आप सच्चे ज्ञान की प्राप्ति भी कर सकते हैं। जहां भक्ति होती है वहां संशय संशय नहीं होता है, वहां कोई संकोच नहीं होता है, मन में कोई भी संशय, कोई भी अतिशयोक्ति नहीं होती है। भक्ति से आपकी रक्षा होती है। अगर आप भक्ति करते हैं तो आपके चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बन जाती है और आपका कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। भक्ति से आपको शक्ति भी मिलती है। अगर आप भगवान की भक्ति करते हैं या आप गुरु की भक्ति करते हैं तो भक्ति से आपको एक ऐसी शक्ति मिलती है ताकि आप अपने ज़िंदगी में कोई भी समस्याओं का सामना भी कर सकते हैं। कोई भी समस्या, कोई भी कठिनाई आपकी ज़िंदगी में आती है तो निश्चित रूप से आपको उस कठिनाइयों, उस समस्याओं को सामना करने की भी शक्ति आपको भक्ति देती है।
तो अगर आप भक्ति करते हैं तो आपके चारों तरफ एक ऐसा सुरक्षा कवच बनता है ताकि आपका कोई भी कुछ नहीं कर सकता है। अगर आप चैंटिंग करते हैं, अब भक्ति करने के बहुत सारे माध्यम हैं। आप चाहे तो भगवान का ध्यान लगा सकते हैं, आप चाहे तो चैंटिंग कर सकते हैं, मंत्र की चैंटिंग कर सकते हैं, आप चाहे तो बैठ करके किसी की सेवा कर सकते हैं। भक्ति में अगर आप स्पिरिचुअल पाथ में हैं, आप उसकी प्रैक्टिस करते हैं, इसके चार पिलर होते हैं। पहला होता है आपकी सेवा, आपकी भक्ति होती है, मेडिटेशन होती है, चैंटिंग होती है। तो निश्चित रूप से अगर आप भक्ति करते हैं तो आपको हर तरह की समस्याओं का सामना करने की शक्ति मिलेगा, आपकी रक्षा होगी, आपके मन में कोई संशय नहीं होगा, आपको सच्चा ज्ञान मिलेगा और ज्ञान का माध्यम भी है भक्ति। भक्ति और समर्पण बुद्धिमत्ता के लक्षण है। अगर आप बुद्धिमान है तो निश्चित रूप से आपके अंदर भक्ति होगी और समर्पण का भी एक अबोध ज्ञान आपके अंदर होगा। अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी भक्ति का अर्थ समझेंगे। अगर वो भक्ति का अर्थ समझ पाएंगे तो निश्चित रूप से उसकी भक्ति बढ़ेगी और उसके ज़िंदगी में हर चीज़ की पूर्ति होगी, चाहे वो ज्ञान हो, चाहे वो शक्ति हो, चाहे वो शांति हो, चाहे वो धन हो या दौलत हो, सारे चीज़ उसके अंदर मिलेगी, सब कुछ प्राप्त होगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।